स्वागत है एक बार फिर से आप सभी साथियों का DRISHTI PCS की इस नई वीडियो में। मेरा नाम है सलमान और आज इस वीडियो के माध्यम से हम उन तमाम सवालों के ऊपर चर्चा करेंगे जो कि बनाए गए हैं ऐसे महत्वपूर्ण खबरों के आधार पर जो बीते हफ्ते सुर्खियों में रही। यानी कि ये खबरें आप सभी के लिए इसलिए भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं कि जो आगामी परीक्षा में समसामयिकी से जोड़ करके सवाल पूछे जाएंगे तो उन सवालों के लिए ये जो खबरें हैं वो आधार बन सकती है और उन खबरों के आधार पर सवाल बनाए जाने की प्रबल संभावना बनती है। तो आइए देर न करते हुए एपिसोड की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि आज के एपिसोड में वो कौन से सवाल हैं जो आप सभी के लिए फ्रेम किए गए हैं। तो शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। सवाल बनाया गया है, मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना के अंतर्गत कितने रुपए का अनुदान दिया जाएगा? दो लाख, पांच लाख, सात लाख या फिर दस लाख रुपए। तो अभी हाल ही में बिहार परिवहन विभाग की तरफ से मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना की शुरुआत की गई है। इसके अंतर्गत अगर हम देखें तो मुख्य रूप से पांच लाख रुपए जो है अनुदान के रूप में दिया जाएगा। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी हो जाएगा। इससे जुड़े कुछ विभिन्न पहलुओं को अगर हम देखें तो अभी बिहार के परिवहन विभाग के द्वारा इस योजना की अधिसूचना जारी की गई है और इस योजना का जो संचालन किया जाएगा यानी अवधि की बात करें तो वित्तीय वर्ष पच्चीस छब्बीस तक है, यानी कि इस योजना का संचालन जो है पच्चीस छब्बीस तक किया जाएगा। इसके अंतर्गत जिला मुख्यालय के प्रखंडों को छोड़कर, यहां पर यह बात ध्यान रखिएगा कि जिला मुख्यालय के जो प्रखंड है उनको छोड़ करके शेष चार सौ छियानवे प्रखंडों में योजना के तहत प्रति प्रखंड सात लाभुकों को, कितने लाभुकों को प्रति प्रखंड, यानी कि एक प्रखंड में सात लोगों को यह लाभ दिया जाएगा। बस की खरीद के लिए पांच लाख रुपए अनुदान दिया जाएगा। किसकी खरीद के लिए? बस की खरीद के लिए प्रत्येक प्रखंड में सात लाभुकों को, यानी कि सात व्यक्तियों को इस योजना के अंतर्गत लाभ दिया जाएगा, जिसमें पांच लाख रुपए अनुदान स्वरूप दिया जाएगा। अब इसके अंतर्गत देखें कि जो भी व्यक्ति चयनित किए जाएंगे जिनको यह लाभ दिया जाएगा उसके लिए जो मुख्यवार होगा तो यहां पर एक वरीयता सूची बनाई जाएगी। उस वरीयता सूची में जो पहला स्थान दिया जाएगा जाति को दिया जाएगा, यानी कि जाति आधारित, जो कि अभी आपने देखा है कि जनगणना कराई गई है राज्य में, तो जाति को भी इसमें वरीयता के क्रम में रखा गया है। और जाति के बाद जो भी व्यक्ति होगा उसके आधार बनेगा मैट्रिक की शैक्षणिक योग्यता, यानी कि वह विशेष व्यक्ति जिसको यह लाभ दिया जाएगा वह किस जाति का है, उसके बाद उसकी शैक्षणिक योग्यता क्या है, इसको भी ध्यान में रख करके वरीयता दी जाएगी। तो अधिकतम अंक वालों को वरीयता इसके अंतर्गत दिया जाएगा और उन्हें ही यह लाभ दिया जाएगा। तो यहां से आप देखिए तो सात लाभुकों को प्रत्येक प्रखंड के अंतर्गत बस की खरीद के लिए पांच लाख रुपए अनुदान स्वरूप दिए जाएंगे।
तो पांच लाख रुपए इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में निम्नलिखित में से किसे श्रेष्ठ दिव्यांगजन के राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? ज्योति सिंह, ज्योति सिन्हा, ज्योति मिश्रा या फिर ज्योति यादव। तीन दिसंबर को अंतरराष्ट्रीय दिव्यांग दिवस के रूप में मनाया जाता है, अंतरराष्ट्रीय दिव्यांग दिवस। और इसी दिव्यांग दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा मधुबनी पेंटिंग बनाने के लिए ज्योति सिन्हा को श्रेष्ठ दिव्यांगजन के अंतर्गत इस पुरस्कार से सम्मानित किया है। इसके अंतर्गत अगर अभी हम देखें तो विभिन्न क्षेत्रों में अनुकरणीय योगदान देने के लिए 21 व्यक्तियों और 9 संस्थानों को राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। और इसी के अंतर्गत ज्योति सिन्हा, जो कि मुजफ्फरपुर, बिहार के मुजफ्फरपुर जिले की रहने वाली हैं, और इनको जो है मधुबनी पेंटिंग के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए कला और संस्कृति के क्षेत्र में श्रेष्ठ दिव्यांगजन की श्रेणी में व्यक्तिगत उत्कृष्टता के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। तो यहां से देखिए प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ज्योति सिन्हा हो जाएगा। किसे दिया गया है? ज्योति सिन्हा को। यह कहाँ की रहने वाली है? मुजफ्फरपुर की रहने वाली है। सवाल इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि श्रेष्ठ दिव्यांगजन के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार दिए जाने वाली ज्योति सिन्हा का संबंध निम्नलिखित में से किस जिले से है? तो उनका संबंध जो है मुजफ्फरपुर जिले से है। और किस चीज के लिए इन्हें यह पुरस्कार दिया गया है? तो मधुबनी पेंटिंग के लिए दिया गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में राजगीर महोत्सव का आयोजन निम्नलिखित में से किस विभाग के सौजन्य से आयोजित किया गया? विकल्प है पर्यटन विभाग, कला एवं संस्कृति विभाग, समाज कल्याण विभाग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राजगीर महोत्सव की अगर हम बात करें तो इसका आयोजन जो है जिला प्रशासन की मदद से पर्यटन विभाग के सौजन्य से आयोजित किया गया था। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए हो जाएगा, यानी कि पर्यटन विभाग। यहाँ पर देखिए तो पर्यटन विभाग और जिला प्रशासन नालंदा के सौजन्य से इसका आयोजन 30 नवंबर से 2 दिसंबर 2023 तक किया गया था। इसके अंतर्गत अगर देखें तो इसी महोत्सव के अंतर्गत सात दिवसीय ग्राम श्री मेला का आयोजन 6 दिसंबर 2023 तक भी आयोजित किया गया। और इसकी अगर बात करें तो वर्ष 1986 से राजगीर महोत्सव की शुरुआत की गई थी। ये दो तीन बातें हैं जो तथ्यात्मक रूप से आप सभी को जानना चाहिए परीक्षा के मद्देनजर। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा पर्यटन विभाग हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगला प्रश्न है, अमवामन झील कहाँ स्थित है? पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी या सीवान? तो अगर बिहार राज्य सरकार की अगर हम बात करें तो वह विभिन्न क्षेत्रों का विकास करने के साथ ही साथ बिहार राज्य में पर्यटन का भी विकास करने के लिए विभिन्न प्रकार की योजनाएं बनाई जा रही हैं और पहले से भी जो योजनाएं इसके अंतर्गत चली जा रही हैं तो उस पर कहाँ तक किस तरह से कार्य किया जा रहा है और उसकी गति को और आगे बढ़ाने के लिए बिहार सरकार जो है बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही है। इसी को ध्यान में रखते हुए अवमावन झील की अगर हम बात करें तो यह राज्य का पहला एक ऐसा स्थान होगा जहां पर पैरासेलिंग जैसी जल क्रीड़ाएं संपन्न कराई जाएंगी। तो अवमावन झील जो है बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा बी हो जाएगा, यानी कि पश्चिमी। तो अवमावन झील जो है यह राज्य का पहला एक ऐसा स्थल होगा जहां पैरासेलिंग सहित जल क्रीड़ा गतिविधियां संपन्न की जाएंगी। और यहीं पर अगर देखें तो यह मुख्य रूप से कहाँ स्थित है तो यह राष्ट्रीय राजमार्ग के किनारे 400 एकड़ में फैली यह झील जो है पश्चिमी चंपारण का प्रवेश द्वार के रूप में भी जानी जाती है, यानी कि यह पश्चिमी चंपारण का प्रवेश द्वार है। और सरकार क्या कर रही है इसके लिए यहाँ पर एक साहसिक जल खेल सुविधा के रूप में विकसित करने की योजना बना रही है और इसी के अंतर्गत यह पहला ऐसा स्थान हो जाएगा राज्य में जहां पर पैरासेलिंग सहित जल क्रीड़ा गतिविधियां संपन्न कराई जाएंगी। अगला सवाल देखते हैं, नंदावर्त महल का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? जैन मंदिर परिसर, बुद्ध मंदिर परिसर, नारायण मंदिर परिसर या तख्त श्री पटना साहिब परिसर। तो नंदवर्त पर्वत नंदावर्त महल की अगर हम बात करें तो यह जैन मंदिर परिषद से संबंधित है। नंदावर्त महल की अगर हम बात करें तो इसका निर्माण वर्ष 2003 और 4 में कराया गया था। यह जो है दिगंबर जो एक संप्रदाय है या पंथ है जैन धर्म के अंतर्गत, उन्हीं के मतावलंबियों के द्वारा बनवाया गया था। भगवान महावीर ने कुंडलपुर जो कि नालंदा की में स्थित है कि धरती पर सात खंड के ऊंचे दिव्य नंदावर्त नामक महल में जन्म लिया था और इसी की स्मृति में 22 महीनों की अल्पावधि में सन 2003 और 4 में इसका निर्माण कराया गया था। यहाँ पर अगर हम देखें तो एक से एक फुट ऊंचा तीर्थंकर महावीर जिन मंदिर, नवग्रह शांति जिन मंदिर, भगवान ऋषभ देव जिन मंदिर, त्रिकाल चौबीसी जिन मंदिर एवं नंदावर्त महल की ऊपरी मंजिल पर भगवान शांतिनाथ जिनालय अति आकर्षक रूप में निर्मित है। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से यह महल दिखता है और यह कहाँ पर स्थित है? नालंदा बिहार में यह स्थित है। किससे संबंधित है? जैन मंदिर परिसर से स्थित है। कहाँ पर स्थित है? नालंदा विश्वविद्यालय से थोड़ी ही दूर पर इसकी स्थिति है और इसका निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? दिगंबर जैन मतावलंबियों के द्वारा कराया गया था। तो यहां से आप देखिए प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए हो जाएगा, यानी कि जैन मंदिर से यह संबंधित है।
अगला सवाल फ्रेम किया गया है, निम्नलिखित में से किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस मनाया जाता है? दो दिसंबर, तीन दिसंबर, चार दिसंबर या फिर छह दिसंबर। जैसा कि अभी पिछले एक प्रश्न में मैंने आप सभी को बताया कि अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग जन दिवस जो है यह तीन दिसंबर को मनाया जाता है और इसी दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति महोदया के द्वारा मुजफ्फरपुर की ज्योति सिन्हा को मधुबनी पेंटिंग के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा तीन दिसंबर हो जाएगा, यानी कि तीन दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस मनाया जाता है। अब इस दिवस से संबंधित एक महत्वपूर्ण बात है जो आप सभी के लिए जानना चाहिए, जो आप सभी के लिए परीक्षा उपयोगी हो सकती है, वो है कि इस दिवस की थीम क्या है। तो इस दिवस की थीम की अगर हम बात करें तो united in action to rescue and achieve the sustainable development goals, इसी को संक्षिप्त में एसडीजीज लिखा हुआ है, for with and by persons with disabilities. तो ये इस दिवस की थीम है, ये आप लोग जरूर ध्यान में रखिएगा क्योंकि परीक्षा में थीम भी पूछी जाती है। इस दिवस की अगर हम बात करें तो समाज एवं विकास के प्रत्येक स्तर पर जो भी दिव्यांगजन व्यक्ति हैं उनके अधिकारों और उनके कल्याणों को बढ़ावा देना और लोगों में इसके लिए जागरूकता फैलाना भी इसका प्रमुख उद्देश्य है। इसके अलावा दिव्यांगों के सम्मान के प्रति समाज में सकारात्मक वातावरण व दृष्टिकोण बनाना भी इसके उद्देश्य के अंतर्गत शामिल किया गया है। तो कब मनाया जाता है ये? प्रतिवर्ष तीन दिसंबर को इस दिवस को मनाया जाता है। तो प्रश्न का सही उत्तर विकल्प बी हो जाएगा, यानी कि तीन दिसंबर। अगला प्रश्न है, बापू के कदमों में बापू किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है? विकल्प है महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या फिर जवाहरलाल नेहरू। बापू के कदमों में बापू यह पुस्तक दो है, जो है भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा लिखी गई एक पुस्तक है। अभी हाल ही में इनकी जयंती पे यानी कि तीन दिसंबर को जो भूतपूर्व राष्ट्रपति रहे हैं, प्रथम राष्ट्रपति रहे हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती पर इन्हें वर्तमान राष्ट्रपति महोदय द्वारा पुष्पांजलि अर्पित की गई है। अगर इनकी बात करें तो इनका जो जन्म है तीन दिसंबर अठारह सौ चौरासी को बिहार के जीरादेई नामक स्थान में हुआ था, जो कि वर्तमान में सिवान जिले में स्थित है। वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी अधिवेशन की, लेकिन वही उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा इस्तीफा देने के बाद उन्हें राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष भी चुना गया था। अब इनकी एक ऑटोबायोग्राफी है जो कि आत्मकथा के नाम से वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में प्रकाशित हुई थी। इनके अलावा कुछ अन्य पुस्तकें लिखी गई जिसमें मुख्य रूप से चंपारण में सत्याग्रह उन्नीस सौ बाईस, इंडिया डिवाइडेड उन्नीस सौ छियालीस, महात्मा गांधी और बिहार कुछ यादें उन्नीस सौ उनचास, बापू के कदमों में बापू उन्नीस सौ चौवन आदि इन पुस्तकों के जो लेखक हैं वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं, जो कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। तो यहां से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प सी, यानी कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
अगला सवाल है, बिहार बिजनेस कनेक्ट 2023 का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? व्यापार, निवेश, पर्यटन या इनमें से कोई नहीं। तो बिहार राज्य को निवेश के एक गंतव्य के रूप में पहचान दिलाने के लिए पटना में दो दिवसीय तेरह दिसंबर से बिज, बिहार बिजनेस कनेक्ट का आयोजन किया जा रहा है। इसके अंतर्गत जो भी विभिन्न क्षेत्र हैं उससे संबंधित जो भी व्यापारी वर्ग होगा उनको मुख्य रूप से इस तरह की बातों का और इस तरह के मंच स्वरूप प्रदान करना कि जिससे कि बिहार में निवेश को और भी ज़्यादा आकर्षित किया जा सके, बिहार राज्य को एक निवेश केंद्र के रूप में पहचान दिलाई जा सके, उसको विकसित किया जा सके, इसीलिए इसका आयोजन किया जा रहा है। तो मुख्य रूप से यह किससे संबंधित है? निवेश से संबंधित है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी हो जाएगा, यानी कि बिहार बिजनेस कनेक्ट 2023 जो है निवेश से संबंधित है। तो अभी देखिए इसका आयोजन कब होगा? तेरह दिसंबर से कहां पर किया जाएगा? पटना में किया जाएगा बिहार बिजनेस कनेक्ट 2023 का। यह एक वैश्विक निवेशक शिखर सम्मेलन है जिसका उद्देश्य राज्य को एक आकर्षक वैश्विक निवेश गंतव्य के रूप में पेश करना है। और तेरह दिसंबर से शुरू होने वाले यह दो दिन का जो सम्मेलन है इसके अंतर्गत कपड़ा, खाद्य प्रसंस्करण, IT, जैव ईंधन आदि जैसे जो भी विभिन्न क्षेत्र हैं में राज्य में रणनीतिक लाभों पर प्रकाश डाला जाएगा। यानी कि यहाँ पर वार्तालाप की जाएगी, तरह एक तरह से ये मंच प्रदान करेगा जिसमें कि जो भी आपस में जो रणनीतिक बातें हो सकती हैं या रणनीतिक जो भी कह लें कि विचार हो सकते हैं कि किस तरह से बिहार राज्य को एक वैश्विक निवेश गंतव्य के रूप में विकसित किया जाए, तो यहाँ पर इन तमाम मुद्दों पर बातचीत की जाएगी। इसमें अगर देखें तो भारत और विदेश की लगभग 600 से अधिक कंपनियां हिस्सा लेंगी, जो कि औद्योगिक विकास और निवेश में अग्रणी बनने की दिशा में बिहार की यात्रा में एक महत्वपूर्ण कदम साबित हो सकती है। तो प्रश्न का सही उत्तर विकल्प बी हो जाएगा, यानी कि यह जो कनेक्ट है निवेश से संबंधित है। अगला प्रश्न बनाया गया है, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसीआरबी रिपोर्ट के अनुसार पिछले साल आर्थिक अपराध के मामले में बिहार का कौन सा स्थान है? पांचवा, छठा, छठवां, सातवां या फिर आठवां। तो अभी हाल ही में एनसीआरबी की रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट के मुताबिक अगर हम बात करें तो पिछले साल आर्थिक अपराध के मामले में बिहार का छठवां स्थान है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी हो जाएगा। हालांकि अगर हम बात करें कि जो पूरे अपराध की अगर हम बात करें तो उसमें कहीं ना कहीं कमी देखने को मिली है, लेकिन साइबर अपराध के मामले में और आर्थिक अपराध के मामले में अगर हम बात करें तो बिहार का छठवां स्थान, जबकि साइबर अपराध के मामले में सातवें स्थान पर है। यह बात जो है इस रिपोर्ट के अंतर्गत मेंशन की गई है। अगर देखें तो बिहार में जो आर्थिक अपराधों की संख्या है यह दस हजार छह सौ चौहत्तर रही।
जो कि राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना और पश्चिम बंगाल के बाद सबसे अधिक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो छठवें स्थान पर है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा छठवां है, यानी कि ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगला सवाल है, मिशन दक्ष का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? शिक्षा, खेल, व्यापार या फिर रक्षा। मिशन दक्ष जो है शिक्षा से संबंधित है। दरअसल अभी हाल ही में बिहार सरकार के द्वारा इस मिशन की शुरुआत दिसंबर महीने में की गई है। इसके अंतर्गत शिक्षा में कमजोर या पढ़ाई में कमजोर 25 लाख बच्चों के लिए इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई। इस कार्यक्रम के अंतर्गत अगर हम देखें तो पढ़ाई में जो भी छात्र कमजोर हैं उन छात्रों के लिए यह शुरू किया गया एक कार्यक्रम है, जो कि हाई क्लास में पहुंचने के बावजूद भी ऐसे छात्र जो कि सरल रूप से हिंदी शब्द को पढ़ने में असमर्थ हैं तो उनको इसके लिए एक बार मजबूत किया जाएगा, उन्हें और भी आगे बढ़ने के लिए प्रयास किए जाएंगे। इसके अंतर्गत 1 दिसंबर से कक्षा 3 से 8 तक के बच्चों का नामांकन किया जाएगा और इसमें 25 लाख बच्चे इससे लाभान्वित होंगे। और यहाँ पर अगर देखें तो जो भी शिक्षक हैं वो बच्चों को इन कमज़ोर बच्चों को एक तरह से गोद लेंगे और इस योजना में उन बच्चों को शामिल किया जाएगा जो कि हिंदी के सामान्य वाक्य भी ठीक से नहीं पढ़ पाते हैं। इसके अलावा गणित में भी उनकी बेसिक जानकारी जो है काफ़ी कमज़ोर है। तो ऐसे छात्रों के लिए बिहार सरकार जो है प्राथमिक विद्यालयों में 3 बजे के बाद विशेष कक्षाएं आयोजित करवाएंगी, जिससे कि इन कमज़ोर बच्चों की शिक्षा को और भी ज़्यादा मजबूत किया जा सके और उन्हें किसी भी तरह से शिक्षा के क्षेत्र में पढ़ने के लिए उनमें रुचि पैदा करके जो भी कमज़ोर बच्चे हैं उनको सही तरीके से शिक्षा मुहैया कराई जा सके, जिससे कि वो भी भारत के विकास में अपना योगदान दे सके। तो ये रहा आज के एपिसोड का अंतिम सवाल और इस अंतिम सवाल के साथ आज के एपिसोड को हम यहीं पर विराम देंगे। हमें उम्मीद है इन प्रश्नों के माध्यम से जिन सूचनाओं और तथ्यों को आप सभी तक पहुंचाया गया वो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नए प्रश्नों के साथ, कुछ नई सूचनाओं और तथ्यों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद।